नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। साल 2024 में होने वाले जनरल इलेक्शंस को लेकर राजनीतिक दलों ने अभी से ही अपनी कमर कस ली है। तीसरे फ्रंट को लेकर तैयारियां एक बार फिर से तेजी पकड़ती हुई नजर आ रही है, क्योंकि Telangana के मुख्यमंत्री केसीआर और बिहार के मुख्यमंत्री के बीच में एक बार फिर से मुलाकात की जो संभावना है वो बनती हुई दिखाई दे रही है। बता दें कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार थर्ड फ्रंट को लेकर काफी जोर शोर से बात कर रहे हैं। उन्होंने कई बार ये कहा है कि देश में जितने भी राजनीतिक दल हैं, जितनी विपक्षी पार्टियां हैं, उन्हें एक साथ आना चाहिए और बीजेपी के खिलाफ एक स्ट्रांग फ्रंट खड़ा होना अब जरूरी है, क्योंकि देश को एक नई गाइडेंस की जरूरत है। इस सिलसिले में उन्होंने Telangana के सीएम केसीआर से एक बार पहले भी मुलाकात की थी, लेकिन वहां कुछ बात नहीं बनी थी। पॉइंट यहां पर यह अटक गया था कि नीतीश कुमार कांग्रेस के समर्थक हैं और केसीआर कांग्रेस को पसंद नहीं करते हैं, इसीलिए दोनों मुख्यमंत्री के बीच में वो बात नहीं बन पाई थी। लेकिन अब केसीआर ने एक बार बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के लिए न्योता भेजा है। सिर्फ नीतीश कुमार के लिए नहीं बल्कि बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav और जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh को भी केसीआर की तरफ से न्योता आया है। और अब एक बार ये बातें फिर से तेज होने लगी है कि थर्ड फ्रंट को लेकर ये दोनों ही स्टेट्स के जो चीफ मिनिस्टर है वो एक साथ आ सकते हैं। क्या कुछ इससे जुड़ी डिटेल्स निकलकर सामने आई है, यह हम आपको अब विस्तार से बताते हैं। कुछ दिनों पहले जब केसीआर ने अपनी नई पार्टी की घोषणा की थी, उसमें उन्होंने तमाम विपक्षी दलों के नेताओं को बुलाया था, लेकिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav को उन्होंने नहीं बुलाया था। ऐसे में राजनीतिक पंडितों ने कहा था कि नीतीश कुमार कांग्रेस के साथ ही आगे बढ़ने वाले हैं, लेकिन आने वाले 17 फरवरी को Telangana के मुख्यमंत्री केसीआर ने नया सचिवालय बनवाया है, जिसके उद्घाटन के लिए उन्होंने कुछ मंत्रियों को आमंत्रित किया है, कुछ नेताओं को आमंत्रित किया है। उस सचिवालय का उद्घाटन होना है, जिसके बाद एक पब्लिक मीटिंग भी की जाएगी। इस कार्यक्रम में केसीआर ने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav और जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh को न्योता भेज दिया है। प्राप्त सूचना के मुताबिक केसीआर के इस कार्यक्रम में नीतीश कुमार ने अपनी दिलचस्पी भी दिखाई है। हालांकि एक बात यह है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस कार्यक्रम में नहीं जा रहे हैं, लेकिन उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav इस कार्यक्रम में पार्टिसिपेट करेंगे और जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh इस कार्यक्रम में शामिल होने वाले हैं। जाहिर सी बात है, गैर भाजपा और गैर कांग्रेस के इस मुहिम में नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू शामिल हो रही है। Telangana सीएमओ से जो ट्वीट जारी किया गया है उसमें बाबा साहेब बी आर अंबेडकर के पौत्र प्रकाश अंबेडकर, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, बिहार के डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav, जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को बताया गया है कि वो इस कार्यक्रम में भाग लेंगे। Telangana सचिवालय के उद्घाटन के बाद सिकंदराबाद में बड़ी पब्लिक मीटिंग भी की जाएगी। इसमें ये सभी नेता शामिल होने वाले हैं। पिछली बार जब केसीआर ने अपनी पार्टी की घोषणा की थी तब इसमें उन्होंने नीतीश कुमार और Tejashwi Yadav को नहीं बुलाया था, लेकिन इस बार क्षेत्रीय दलों के क्षत्रप को बुलाकर ये संकेत देने की कोशिश की जा रही है कि गैर भाजपा और गैर कांग्रेस मिलकर तीसरे मोर्चे की ओर आगे बढ़ रहे हैं। कि पिछले साल केसीआर बिहार आए थे, उनकी बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव से मुलाकात भी हुई थी, लेकिन उसके बाद दोनों ही पक्षों के बीच में बात नहीं बन पाई थी। जो मुद्दा अटक रहा था वो कांग्रेस का था, इसीलिए जब केसीआर ने अपनी पार्टी की घोषणा की थी तब बिहार के मुख्यमंत्री को इसके लिए आमंत्रण उन्होंने नहीं भेजा था। लेकिन अब सामने से न्योता आया है और बिहार के मुख्यमंत्री तो हालांकि इस कार्यक्रम में शिरकत नहीं कर पाएंगे, लेकिन उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव इसमें पहुंचने वाले हैं। तो देखने वाली बात होगी कि तेजस्वी यादव, ललन सिंह जब केसीआर से मिलेंगे तो क्या कुछ और बातें होती है थर्ड फ्रंट को लेकर और क्या कुछ जानकारी निकलकर सामने आती है और इस पब्लिक मीटिंग के बाद क्या होगा, एक एक चीज पर हमारी नजर बनी रहेगी। हर एक अपडेट आप तक पहुंचाएंगे। Live cities के साथ आप बने रहें। अगर इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।